Nasal polyp diagnosis and management, नाक के अंदर मांस का डायग्नोसिस एंड मैनेजमेंट। हाँ दोस्तों, बात करते हैं, बट video में आगे बढ़ने से पहले देखिए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड Youtube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, आपने बहुत बार सुना होगा नेजल पॉलिप, नाक के अंदर जो है वो मांस का बनना है। इसका सबसे पहले कैसे डायग्नोसिस बनाया जाता है और क्या ट्रीटमेंट है। दोस्तों, आपको सबसे पहले ये जानना है कि नेजल पॉलिप क्या है और आपको कैसे पता लगे कि मेरे नाक में पॉलिप है। दोस्तों, आइडियली हमें दोनों nose से इक्वल ब्रीदिंग होता है। अगर आप ये मान के चलो आपको कई सालों से एलर्जी है, बार-बार जुकाम रहता है और अब स्ने स्ने आपको लग रहा है कि मेरा नाक बिल्कुल बंद हो गया और मेरे को जो है वो ब्रीदिंग नहीं हो रही और मैं जब नाक के अंदर कोई ड्रॉप, डिकंजेस्टेंट ड्रॉप डालता हूं तो मेरे को रिलीफ मिलता है, हो सकता है आपकी नाक में पॉलिप हो, क्योंकि जो मांस हमारे जो सांस के रास्ते को ब्लॉक कर रहा है, अगर उसमें हम ड्रॉप डालते हैं तो वो श्रिंक हो जाता है और आपको रिलीफ मिलता है। It indicate maybe you have the polyp. Okay, अब ये पॉलिप आते कहाँ से हैं दोस्तों? ये हमारे nose के पास में जो ये गाल की हड्डी होती है, ये जो हड्डी होती है, यहाँ दोस्तों एक हड्डी में खाली स्पेस होता है। उस स्पेस में जो है वो जिसको हम साइनस बोलते हैं, बहुत बार जो है अंदर जो हमारी म्यूकोजा है वो सालों क्रोनिक एलर्जी के कारण हाइपरट्रोफी, that means फूल जाती है, बैलूनिंग हो जाती है और वो नीचे कैविटी में लटक जाती है, जिसको हम पॉलिप बोलते हैं। अब दोस्तों इसका डायग्नोसिस कैसे बनाया जाता है? जब आपको इस चीज का नेजल ब्लॉकेज और नाक की जो डिस्चार्ज की कंप्लेंट रहती है, आप DOCTOR के पास जाते हैं एंड DOCTOR सबसे पहले ENT सर्जन उसको क्या है कि nose में एक टेलीस्कोप, एंडोस्कोप, दूरबीन, उसके माध्यम से नेजल एंडोस्कोपी किया जाता है एंड तुरंत वो आपको भी दिख जाएगा, DOCTOR को भी दिख जाएगा, now you have the nasal polyp. अब इस नेजल पॉलिप का एक्सटेंशन जानने के लिए भाई कितनी मात्रा में है, कितना कौन-कौन से हमारे साइनस में है, इसके लिए एक सीटी स्कैन पीएनएस DOCTOR कराता है। जो सीटी स्कैन हमारे साइनस और हमारा nose का अंदर का पूरा इंटीरियर हमें ये पता लग जाता है कि हमारे इसमें कितने मात्रा में पॉलिप्स हैं, हम इसको ठीक करने के लिए क्या करना है। सो दोस्तों, सीटी स्कैन के बाद दो ही पॉसिबिलिटी होती है, या तो वो दवाई से ठीक होगा या ऑपरेशन होगा। अगर आपके लिमिटेड मात्रा में स्वेलिंग है, बहुत बड़े पॉलिप नहीं है, तो आपको दवाई के माध्यम से भी उसको कंट्रोल किया जा सकता है। ये आपके दिमाग के अंदर अच्छे से बिठा लेना चाहिए। अगर आपके पॉलिप बहुत ज्यादा है, पूरा साइनस इन्वॉल्व है, आपका नेजल ब्लॉकेज फिजिकली पूरा ब्लॉक हो गया, तो उसमें आप दोस्तों एक साइनस सर्जरी होती है, F E S S, functional endoscopic sinus surgery. दोस्तों अब आपको पता है कि ये साइनस सर्जरी क्या है, ये जो साइनस सर्जरी है सबसे मेन, ये पूरी की पूरी जो सर्जरी होती है इसमें क्या होता है कि ये दूरबीन से होती है, बाहर से इसमें कहीं कोई चीर फाड़, टांका पट्टी, दर्द निशान ऐसा नहीं होता, नाक की शेप आपकी चेंज नहीं होती है। हाँ, बट आपको ये जो सर्जरी है वो एक जहाँ पे एक्सपीरियंस का जो DOCTOR है जो इस चीज़ का तजुर्बा रखते हैं उससे हमें कराना होता है। इस सर्जरी में जहाँ पे भी साइनस के अंदर सीटी स्कैन के माध्यम से जहाँ पे भी साइनस के अंदर पॉलिप होता है उस पॉलिप को रिमूव कर दिया जाता है और उसके बाद में जो साइनस का फंक्शन खत्म हो गया तो वो वापस आ जाता है। That's why we call the functional endoscopic sinus surgery. And दूसरे दिन जो है वो, अ, उसके बाद में डिस्चार्ज कर दिया जाता है। ध्यान रहे दोस्तों, ये सर्जरी लाइफ लॉन्ग के लिए है। बहुत लोगों के मिथ है कि ये बार बार हो जाता है। यस, बार बार कब होता है? जब आप DOCTOR की फॉलोअप को पूरा इंस्ट्रक्शन को फॉलोअप नहीं करते, आप एलर्जी का ट्रीटमेंट नहीं लेते और आप अपना दैनिक क्रियाकलाप नहीं सुधारते, या आपकी जो है टेक्निक जो है वो एडवांस नहीं है, क्योंकि इसके लिए बड़ा instrument, micro debrider machine, navigation system, ये सारे सिस्टम बड़े कॉस्टली होते हैं, लेकिन उनकी सहायता से हम जो है वो सेफली सर्जरी कर सकते हैं, क्योंकि नाक के पास में आईज होती है, ऊपर ब्रेन होता है। तो ये जो सर्जरी है अपने आप में उच्च कोटि की सर्जरी होती है, जिसको सारे साधन सुविधा के बाद ही जो है वो DOCTOR करता है। सो देखा दोस्तों, नेजल पॉलिप का डायग्नोसिस और मैनेजमेंट क्या है। सो, अगर आपकी इसकी रिगार्डिंग और भी कोई क्वेरी हो तो definitely you can put in my comment box, हम इसका जवाब आपको जरूर देंगे। एंड ये इंफॉर्मेशन है आप अपने फ्रेंड्स, फैमिली एंड कलीग से शेयर कर सकते हैं, जिससे हो सकता है उनको किसी को नेजल पॉलिप की प्रॉब्लम हो तो उनके लिए बेनिफिशियल हो। Thank you.